आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि gst Registration कब किस किसको लेना कंपलसरी होता है और किसको नहीं लेना होता है, और ऐसा क्यों होता है कि जब कंपलसरी नहीं है तो भी बहुत सारे लोग gst Registration ले लेते हैं, जबकि हमें तो यही लगता है कि उसमें बेनिफिट नहीं है, बट फिर भी क्यों, ऐसा क्या रीजंस होते हैं कि गवर्नमेंट कह रही है कि आप gst Registration ना लो तो भी चलेगा, हम आपको कुछ नहीं कह रहे, तो भी वो रजिस्ट्रेशन लेते हैं, क्योंकि gst में अगर वो रजिस्ट्रेशन लेते हैं तो उनके ऊपर बहुत सारी कंप्लाइंसेज आ जाते हैं, बट फिर भी सारी परेशानियां होने के कारण भी अपनी मर्जी से gst के अंदर रजिस्ट्रेशन लेते हैं। उन सारी चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले इस चीज़ को समझना जरूरी है कि रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नॉर्मली बहुत सारे क्लॉजेस हैं, यहाँ पे मैं एक जो प्राइम क्लॉज है उसके बारे में बात करूँगा। तो गवर्नमेंट की तरफ से रूल है कि आपको gst के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना है जब आपका टर्नओवर, टर्नओवर को मैं बहुत सिंपल लेमैन लैंग्वेज में कहूँ तो सेल्स, ठीक है, जब आपकी सेल 20 लाख या फिर 40 लाख क्रॉस कर जाए। ये दो सेल का मतलब कैसे है, 20 लाख और 40 लाख। गुड्स के केस में होता है 40 लाख, ठीक है, और सर्विस के केस में लिमिट है 20 लाख। तो अगर आप कोई सामान गुड्स सेल परचेज कर रहे हो, मैन्युफैक्चर कर रहे हो, तो उसमें मतलब आपकी सप्लाई के ऊपर अगर गुड्स हैं तो 40 लाख की लिमिट है। अगर 40 लाख से नीचे है आपका टर्नओवर, क्या है 40 लाख से नीचे है, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, यहाँ पे ऑप्शनल है। गवर्नमेंट क्या कह रही है, गवर्नमेंट कह रही है आपकी मर्जी, आपको लेना है लो, नहीं लेना है मत लो, it's totally up to you. अगर इस लिमिट को आप क्रॉस कर जाते हो सर्विस के केस में 20 लाख, जैसे कि सीए की सर्विस हो गई या फिर टीचिंग एक सर्विस हो गई, जहाँ पे सर्विस आप किसी भी तरीके की सर्विस दे रहे हो, तो वहाँ यहाँ पे अरे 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 यहाँ पे मैंडेटरी हो जाता है, मैंडेटरी है मतलब कंपलसरी है, यहाँ पे तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है, कोई ऑप्शन आपके पास है ही नहीं, ठीक है। इस चीज़ को मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, किसी किसी स्टेट्स में ये लिमिट 50% है, यानी कि सर्विस के केस में 10 लाख है और गुड्स के केस में 20 लाख है, तो उस चीज़ को आप देख लेना। फिर एक दो क्लॉसेज आते हैं, जैसे कि इंटर स्टेट सब गुड्स अगर आप सप्लाई कर रहे हो तो वहाँ पे आपको कंपलसरी हो जाता है, तो उन चीज़ों पे मैं यहाँ पे मेन डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, मैं बात करूँगा कि इस केस में लोग क्यों रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं। तो देखो, सबसे पहले इस वाले पार्ट में हम डिस्कस करते हैं, यहाँ पे मैंडेटरी है कि अगर आपने 40 लाख की लिमिट क्रॉस कर दी, 40 लाख या फिर जो भी 20 लाख की लिमिट है उसको आपने क्रॉस कर दिया, तो गवर्नमेंट कह रही है रजिस्ट्रेशन लेना है। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं कि हम कंपोजिशन स्कीम में जाते हैं या फिर रेगुलर में जाते हैं, ठीक है। अगर आपको इन दोनों के बीच में भी डिफरेंस पता करना है कि किसको कंपोजिशन लेना चाहिए किसको रेगुलर लेना चाहिए, तो आप कमेंट करना, I will try कि मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लूँ।
तो यहाँ पे तो गवर्नमेंट ने कहा रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है। रजिस्ट्रेशन लेने का मतलब क्या हो गया कि एक बार आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया तो आपको अपनी रिटर्न फाइलिंग भी करनी है और टैक्स भी चार्ज करके कस्टमर से गवर्नमेंट को टैक्स पे करना है। तो मैं एक बार पहले आपको बता देता हूँ कि अगर हमने ये रजिस्ट्रेशन कर लिया, अगर हम रजिस्टर्ड हो गए एक बार gst के अंदर, ठीक है, हमारी लिमिट क्रॉस होगी फोर्टी लाख और हमने रजिस्टर कर लिया या उससे नीचे हमने अपनी मर्जी से रजिस्ट्रेशन ले लिया, तो क्या होता है आपको हर महीने एवरी मंथ या एवरी क्वार्टर, जैसा भी आपके ऊपर लिमिट होती है कि आपको मंथली फाइल करनी है या क्वार्टरली फाइल करनी है, आपको रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। मतलब अपनी डिटेल्स जो हैं सेल की, परचेज की, वो सबमिट करनी रहेगी। अगर आपने रजिस्ट्रेशन ना लिया होता, अगर आपने रजिस्ट्रेशन ना लिया होता तो आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता। इसके अलावा आपको जो भी आप सेल करोगे उसके ऊपर टैक्स पे करना होगा, पे टैक्स ऑन सेल। आपने जो भी सेल करा, अगर रजिस्ट्रेशन ले लिया तो उसके ऊपर आपको gst चार्ज करके गवर्नमेंट को पे करना होगा। रजिस्ट्रेशन ना लेने पर आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना होता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे ना मेंटेन करनी होती है बुक्स gst के हिसाब से। मैं इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, बुक्स ऑफ अकाउंट्स, ठीक है। यहाँ पे आपको सारा हिसाब किताब, स्पेशली मैं कहूँ तो सेल परचेज का, आईटीसी का, जो gst का है, वो सारा हिसाब आपको रखना है। इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हमें gst पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ। बट यहाँ पे आपके ऊपर एप्लीकेबल वो भी नहीं है क्योंकि आप gst के अंदर कवर्ड ही नहीं हो। इनकम टैक्स में अगर आपके ऊपर एप्लीकेबिलिटी आती है दैट्स अ डिफरेंट थिंग, फिर आपको करना ही नहीं करना है, वो इनकम टैक्स में हम देखते हैं। और यहाँ पे क्या है कि नॉर्मली आपके पास नोटिस भी आ सकते हैं, अगर आपने कोई प्रॉब्लम हो गई, शो कॉज नोटिस आ गया किसी तरीके का, उनके आपको रिप्लाई भी करने होंगे। यहाँ पे नहीं होता है। आ, वो एक अलग चीज़ है, अगर आप टैक्स चुरा रहे हो तो फिर नोटिस आ सकता है, या फिर आपकी सेल ज़्यादा हो गया, आपने तब भी रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, या कुछ और गलत एकदम आपने कर दिया, तो that's a different thing. But 99% case में यहाँ पे gst की अगर आपके ऊपर कंप्लायंस नहीं आ रही है तो आपको gst की तरफ से कोई नोटिस भी नहीं आएगा। अब यहाँ पे हमने इतना सब देखा, एक चीज़ समझ में आई कि अगर हम gst registration ले लेते हैं तो मतलब बर्डन तो बहुत सारा है गवर्नमेंट की तरफ से, हमारे ऊपर बहुत सारी कंप्लाइंसेस हैं। अब एक्सपेंसेस भी तो है ना, आप किसी को हायर करोगे, अगर आप बिजनेस है, आपका अपना बिजनेस है, तो रिटर्न फाइलिंग के लिए किसी को फाइल करोगे, फिर ये अकाउंटेंट को भी रखोगे जो सारा हिसाब रखेगा, बहुत सारी प्रॉब्लम है। बट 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 फिर भी कुछ लोग यहाँ पे, मतलब किस केस में मैं बात कर रहा हूँ, जब मैंने आपको बताया था यहाँ पे आपकी सेल 40 लाख से नीचे है और गवर्नमेंट ने कहा 40 लाख से नीचे की सेल है, कब, पूरे साल में, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप चाहो तो ले सकते हो, बट नहीं लोगे तो मैं आपको कुछ नहीं कहूँगी। फिर भी लोग क्या कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं। अब मतलब आप ये देख रहे हो यहाँ पे तो ना लेके उनको सारे बेनिफिट्स थे और वो ले रहे हैं जानबूझकर ये सारे बर्डन अपने ऊपर ले रहे हैं उसका रीज़न क्या होता है। कई बार क्या होता है कि जो सेलर है, मतलब अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, आपका अपना एक बिजनेस है, ठीक है, आप किसी को सेल करते हो वो भी एक बिजनेस है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि वो आ, कोई भी एक कंपनी हम कह देते हैं, कोका कोला को आप कोई सामान सेल करते हो, ठीक है। अब let's say यहाँ पे जो आपका ये कस्टमर है ना, ये कस्टमर यही कहता है कि मुझे ना gst की इनवॉइस चाहिए, ऐसा होता है, ठीक है। वो कहते हैं कि मुझे तो gst की प्रॉपर इनवॉइस चाहिए, मैं रजिस्टर्ड बिजनेस के साथ ही डील करता हूँ। तो पहला रीज़न तो क्या हुआ, जब कस्टमर ही डिमांड कर रहा है तो यहाँ पे बिजनेस इसलिए भी रजिस्ट्रेशन लेते हैं। फिर आ, उनको चार्ज करना पड़ता है, ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है, बट उनके लिए ये कस्टमर बहुत मायने रखता है, तो इसलिए फिर उनके कस्टमर के कहने पे वो अपना रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं। कभी-कभी क्या होता है, अपने ये शो करने के लिए, टू शो कि वी आर बिग बिजनेस, हम बड़े बिजनेस हैं, अपने आप को बड़ा बिजनेस शो करने के लिए। मतलब देखो, जिसका gst ही नहीं चार्ज कर रहा, मेरी आप मेरी एक शॉप है, आप मेरी शॉप पे आए और आपने मुझसे सामान खरीदा, आपने कहा कि मुझे इसकी इनवॉइस दो, आपने क्या कहा कि जो सामान खरीदा है इसकी मुझे टैक्स इनवॉइस दो। मैंने कहा कि मैं टैक्स की इनवॉइस नहीं दे सकता हूँ क्योंकि ना मैं gst के अंदर रजिस्टर्ड नहीं हूँ। उसकी माइंड में क्या जाएगा कि आप छोटे बिजनेस हो। क्यों छोटे बिजनेस हो? क्योंकि भाई आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है ना। रजिस्ट्रेशन कब नहीं लेते? जब जिसकी सेल 20 लाख या 40 लाख से कम हो, तो वो सोचेगा कि आप ना छोटा बिजनेस हो, मतलब अभी आपकी सेल भी नहीं है 40 लाख की, तो यहाँ पे एक नेगेटिव इमेज जाती है। तो इस चीज़ के लिए भी बहुत सारे लोग रजिस्ट्रेशन लेते हैं, क्योंकि देखो एक्चुअल में तो आखिर में आईटीसी मिल ही जाना होता है, है ना, वो टैक्स प्लानिंग का एक पार्ट होता है। तो ऐसा ऑल ओवर कई बार बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आता, तो वो एक मैनेजेबल चीज़ है, तो इसलिए ओके है। बट इसके अलावा इसके अलावा अगर मैं कहूँ, इसको मत करो ना, ये तीसरा एक रीज़न होता है कि आपको ना यहाँ पे टू क्लेम आईटीसी, बहुत बड़ा रीज़न, बहुत बड़ा रीज़न होता है कि आप आईटीसी क्लेम कर सकते हो। अब यहाँ पे लॉजिक समझना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना। एक बिजनेस है, ठीक है, एक बिजनेस है, उसका हम एग्जाम्पल के साथ ही समझते हैं इस चीज़ को। उसने परचेज करा सामान 20 लाख का, ठीक है, 20 लाख का सामान परचेज करा और इसके ऊपर मैंने कहा कि ठीक है 20 लाख का उसने टैक्स पे कर दिया, gst पे कर दिया। देखो 10% का कोई टैक्स रेट नहीं है, जिस टाइम पे मैं वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम पे तो कोई रेट नहीं है, बट जस्ट फॉर ईजी कि ईजी है वो जाए समझने में कैलकुलेशंस के लिए मैं इसको 10% मान के चल रहा हूँ, ठीक है। 10% का ध्यान रखना, ऐसा कोई रेट होता नहीं है। अब क्या हुआ, उसने परचेज करा, ये 2 लाख का टैक्स उसके पास हुआ। अब वो कर रहा है सेल, सेल उसकी हुई लेट से आ, हम कुछ भी एग्जांपल ले लेते हैं, इसमें से पाँच लाख का उसका सेल हुआ और पाँच लाख के सेल के ऊपर पचास हज़ार का उसका gst बना, ठीक है। अब क्या होता है, ये जो उसने सामान था ना, इसका आईटीसी मिल जाता है, तो मतलब यहाँ पे पचास हज़ार गवर्नमेंट को पे करने होते हैं, जिसमें से दो लाख का उसको क्रेडिट मिल जाता है, तो उसके पास एक्स्ट्रा क्रेडिट बच गया one point five lakh rupees का, जिसको कि वो फ्यूचर में एडजस्ट कर सकता है। देखो अब ये आईटीसी वाला टॉपिक तो मैं इसमें नहीं समझाऊंगा आपको, आप मैं मान के चलता हूँ आपको पता है, नहीं पता है तो आप Youtube पे एक फ्री वीडियो है gst की, चैनल पे जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको डिटेल में मिल जाएगा। आईटीसी उसमें I think समझाया है, अदरवाइज एडवांस कोर्सेज में ऐप के अंदर पूरा gst समझाया गया, सिखाया गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये डेढ़ लाख का उसको बेनिफिट मिल गया। तो इस केस में क्या उसको अपनी जेब से तो कुछ टैक्स देना ही नहीं पड़ा ना, अब भी तो नहीं टैक्स देना रहा। अदरवाइज वो gst में क्या होता, अगर gst में उसने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया होता तो भी उसको कोई टैक्स नहीं अपनी जेब से देना पड़ता, क्योंकि वो कस्टमर से चार्ज भी नहीं कर रहा है और कुछ देना भी नहीं है, ये तो उसका पे करके ही आएगा। अब यहाँ पे भी क्या हो गया कि पचास हज़ार का गवर्नमेंट को देना तो है, बट गवर्नमेंट से लेना भी तो दो लाख के, क्योंकि अब रजिस्ट्रेशन ले लिया तो ये दो लाख वापस मांगने का भी वो एलिजिबल हो गया। तो एक्चुअल में फाइनल वैल्यू क्या आ गई, डेढ़ लाख की वैल्यू आ गई। अब ये जो डेढ़ लाख रुपए है ना, इसका किसी किसी केस में, not in every case easy नहीं होता है, बट कभी कभी रिफंड भी क्लेम हो जाता है, ठीक है। gst रिफंड की कुछ पॉलिसीज होती हैं, अगर आप उनका फुलफिल करते हो तो ये आपके बैंक में पैसा वापस आ जाता है रिफंड का, ठीक है। लिमिटेड केसेस होते हैं, उन चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना। दूसरा क्या होता है कि ये जो डेढ़ लाख रुपए है ना, अब आप कहोगे कि सर तो मतलब क्यों टेंशन लेनी है, अभी अकाउंट्स वगैरह प्रिपेयर करने पड़ेंगे ना, सारी चीज़ें करनी रहेंगी, सारी चीज़ें, वो चीज़ें तो हैं, बट ऊपर के दो रीज़न भी हो सकते हैं। आपको यहाँ पे आईटीसी आपके पास ज़्यादा है तो आप उसका बेनिफिट भी ले लोगे, प्लस हो सकता है अभी जब न्यू बिजनेस होते हैं ना, न्यू बिजनेस, तो एक्सपेंसेस बहुत सारे होते हैं परचेज में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप उसी का आईटीसी ले सकते हो जो सामान आप बेचोगे, नहीं, इसमें कोई आपने फर्नीचर लिया अपने बिजनेस के लिए लिया, कंप्यूटर लिए, या आपने कोई और मशीन परचेज करी थी, तो इन सब का भी आईटीसी कलेक्ट हो गया होगा आपको। तो उसका क्या होगा, अभी कलेक्ट करके रखो अभी से शुरू से, जबकि आपका सेल अभी चालीस लाख क्रॉस नहीं करी है, चालीस लाख क्रॉस नहीं करी है, बट आपने क्या करा, अभी से इसको आईटीसी अपने पास इकट्ठा कर लिया, कलेक्ट कर लिया, जैसे मैंने बताया ना डेढ़ लाख रुपए, तो ये डेढ़ लाख रुपए आज तो कलेक्ट हो गए, आज तो अपनी जेब से कुछ देना ही नहीं रहा। बट क्या होगा, जब आपकी सेल चालीस लाख से ऊपर हो जाएगी तब तो रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है, तो ये डेढ़ लाख रुपए आप उस टाइम पे एडजस्ट कर पाओगे। अगर ये आज आपने कलेक्ट नहीं करे होते तो उस टाइम पे सारा का सारा टैक्स आपको गवर्नमेंट को देना पड़ता। ये डेढ़ लाख रुपए तो गए थे आपके पास से, आज रजिस्ट्रेशन ना लेते तो, और फ्यूचर में भी दिक्कत आती। तो यहाँ पे बिजनेस क्या होता है, जिनको उम्मीद होती है ना कि भाई जल्दी हम अपना बिजनेस चालीस लाख से तो क्रॉस कर ही लेंगे, या सर्विस के केस में बीस लाख से क्रॉस कर लेंगे, तो वो पहले से रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं और उसका आईटीसी कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं अपने बिजनेस का, ताकि फिर आने वाले एक साल में ये जब भी उसको आईटीसी को उनके उसमें अकाउंट में रहेगा उसको यूटिलाइज कर पाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है।
तो आप मुझे बताना कि ये चीज़ कैसी लगी आपको, क्लियर हुई क्या? बाकी ऐप में आप एक ऐप डिस्क्रिप्शन में लिंक देख लेना C A Piyush Gupta dot com पे, ठीक है, C A Piyush Gupta dot com, वहाँ पे आपको बाकी कोर्सेज़ की डिटेल्स मिल जाएगी, या ऐप डाउनलोड कर लेना CA Piyush Gupta, तो उस पर सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी एडवांस कोर्सेज़ की, जहाँ पे इन डेप्थ इन चीज़ों को सीखते हैं और Earning Oriented सीखते हैं। कोई डाउट हो आप कमेंट करना, I will try my best कि मैं आपको रिप्लाई कर पाऊँ, ठीक है। Bye bye.